नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे IPC धाराओं के बारे में, जो हम देखते आ रहे हैं और सुनते आ रहे हैं, उन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धाराओं के बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलते हैं आगे। धारा 307 ये हत्या की कोशिश होती है। धारा 307 के अंडर जो हत्या करते हैं या हत्या की कोशिश करते हैं वो इसके अंडर आते हैं। उसके बाद है धारा 302, ये हत्याकांड होता है, जो हत्याकांड करते हैं, हत्या कर देते हैं, वो 302 के अंडर आते हैं। धारा 376, इसमें बलात्कार, जो लोग बलात्कार करते हैं वो इसके अंडर में आते हैं। धारा 395, इसमें डकैती, जो लोग डकैती डालते हैं, जो डाकू वगैरह होते थे या लोग कुछ घर में कूद जाते हैं, डकैती डालते हैं, वो इसके अंडर में आते हैं। धारा 377 अप्राकृतिक कृत्य, ये धारा 377 के अंडर आती है। इसके बारे में हम थोड़ी सी आपको जानकारी देते हैं। आपको सुना होगा निर्भया कांड हुआ था तो उसमें रॉड वगैरह का यूज हुआ था, तो वो इसके अंडर में आता है। अगर ऐसा होता है तो वो 377 के अंडर में आता है। धारा 396 डकैती के दौरान हत्या, जो लोग डकैती करने जाते हैं और हत्या कर देते हैं, किसी को मार देते हैं, वो इसके अंडर में आते हैं। धारा 120, धारा 120 इसके अंदर षड्यंत्र आता है। अगर आप किसी इंसान को के खिलाफ मारने का या लूटने का षड्यंत्र रचते हैं तो इसके अंडर में आएगा। धारा 365 ये अपहरण है, अगर किसी का अपहरण हो जाए तो वो 365 के अंडर में आएगा। धारा तीन सौ सॉरी धारा 201 ये सबूत मिटाना, अगर किसी आदमी को मार देना या चोरी करना फिर उसके बाद सबूत मिटाते हैं तो इसके अंडर में आते हैं। धारा 412 इसमें छीना झपटी आती है, जैसे कोई बंदा काम से कहाँ आ रहा है, उसे रास्ते में मिल के छीना झपटी करते हैं, पैसे लूटते हैं, तो वो इसके अंडर में आता है। धारा 378 जिसमें चोरी, जो लोग चोरी करते हैं वो इसके अंडर में आते हैं। धारा 141 विधि विरुद्ध जमाव, विधि विरुद्ध जमान आते हैं इसके अंडर में। आगे चलते हैं। धारा 191 या मिथ्या साक्ष्य देना इसके अंडर में जाता है। धारा 300 हत्या करना, धारा 300 अंडर के अंदर क्या आता है, हत्या करना। धारा 309 आत्महत्या की कोशिश करना, जो लोग आत्महत्या की कोशिश करते हैं वो धारा 309 के अंडर आते हैं। धारा 310 इसके अंडर ठगी करना, जो लोग ठगी करते हैं, लूटते हैं, वो इसके अंडर में आते हैं। धारा 312 इसमें गर्भपात करना, जो लोग अपनी प्रेमिका को या किसी वाइफ को गर्भपात कर देते हैं, फिर वो भाग जाते हैं और उसे बता बताते हैं कि हमारा कुछ इससे कोई रिलेशन नहीं है, वो 312 के अंडर आते हैं। धारा तीन सौ इक्यानवे सॉरी इक्यावन, धारा 351 हमला करना, जैसे कोई बंदा कहीं से आ रहा है या किसी के घर में कूद के हमला करते हैं, वो धारा 351 के अंडर आती है।
धारा 334, इस, इसमें स्त्री लज्जा भंग आती है, जो स्त्री की लज्जा को भंग करते हैं वो तीन सौ चौवन के अंडर आती है। धारा तीन सौ बासठ, इसमें अपहरण आता है। धारा 415, इसमें छल करना, किसी के साथ छल करना, धोखा देना, वो इसके अंडर आएगा। धारा 445, इसमें गृह भेदन, इसमें गृह भेदन आता है, या किसी के गृह में भेद करना, वो इसके अंडर आता है। धारा चार सौ चौरानवे, धारा चार सौ चौरानवे, पति या पत्नी दूसरा विवाह करते हैं तो वो इसके अंडर में आते हैं। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर आप पूरा पूरी 511 धाराएं आप पढ़ना चाहते हैं या वीडियो बनवाना चाहते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और हमें क्या बताएं कि हम उस पर और वीडियो बनाएंगे आपको। धन्यवाद।